हेलो दोस्तों, kivi cooking में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बनाएंगे ghevar. बहुत ही आसान तरीके से बन करके ये रेडी हो जाएगा, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी और मार्केट से भी अच्छा बन करके ये ghevar तैयार होगा। तो आप मेरी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मिक्सिंग जार में मैंने फोर टेबल स्पून घी ऐड किया है। घी यहाँ पर ज़्यादा मेल्टेड और ज़्यादा जमे फॉर्म में नहीं होना चाहिए। इसमें मैंने तीन से चार क्यूब्स बर्फ़ के ऐड करके इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। ग्राइंड करने के बाद कुछ ये हार्ड सा टेक्सचर हो गया है, देखिए। और अब यहाँ पर हम हाफ कप मिल्क ऐड करेंगे। मिल्क रूम टेम्परेचर का ही होना चाहिए। और इसे ऐड करके इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद कुछ ऐसा स्मूथ सा बैटर हो जाता है, एकदम चिकना सा मक्खन की तरह। और यहाँ पर अब हम एक कप मैदा लेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके मैदे को ऐड करते जाएंगे और इसे ग्राइंड करते जाएंगे। एक साथ पूरे मैदे को नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा-थोड़ा ही करके इसमें मैदा डालते जाएंगे और इसको ग्राइंड करते जाएंगे। जैसे जैसे मैदा इसमें ऐड होता जाएगा ये थोड़ा थिक होता जाएगा। ये यहाँ पे देखिए कितना थिक सा हो गया है। और यहाँ पे हम थोड़ा सा अब चिल्ड वाटर ऐड करेंगे और फिर से इसे ग्राइंड कर लेंगे। लास्ट में जो बचा है मैदा सबको ऐड करके इसमें एक चम्मच, मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच Besan लिया है, इसको ऐड करके थोड़ा सा वाटर ऐड किया है, चिल्ड वाटर, और फिर से इसे ग्राइंड कर लेंगे। बैटर को हमें बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखना है, लिक्विड फॉर्म में एकदम वाटर की कंसिस्टेंसी में ही रखना है। तो इसमें हम चिल्ड वाटर ऐड करते जाएंगे और लास्ट में यहाँ पर हम एक चम्मच नींबू का रस ऐड करेंगे। इसको छान लिया था और सारे बैटर को एक बार फिर से ग्राइंड करके एक भगोने में निकाल लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं ये अभी बैटर थोड़ा सा थिक है, तो इसमें अभी हम और चिल्ड वाटर ऐड करेंगे। नॉर्मल वाटर नहीं ऐड करना है, चिल्ड वाटर ही ऐड करेंगे। अगर आपके पास वाटर नहीं है तो आप इसमें बर्फ़ भी ऐड कर सकते हैं। और इसको आप थोड़ी देर के लिए हम फ्रिज में रख देते हैं, क्योंकि बैटर को हमें रूम टेम्परेचर पर नहीं रखना है, ठंडा ही रखना है। तो अब यहाँ पर अब हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने एक कप चीनी लिया है और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है, ज़्यादा पानी नहीं ऐड करेंगे। और इसमें इलायची को दरदरा कूट करके इलायची ऐड कर लिया है चाशनी में। और इसमें मैं यहाँ पर केसर के धागे ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास केसर का धागा नहीं है या आपको नहीं पसंद तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर चाशनी हमें एक तार की चाहिए, तो इसको अच्छे से पका लेंगे।
चाशनी यहाँ पर एकदम रेडी है। बहुत ही आसानी से बन करके ये Ghevar तैयार हो जाता है, तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें घर में। और यहाँ पर अब हम रबड़ी बना लेते हैं। रबड़ी बनाने के लिए मैंने हाफ लीटर यहाँ पर मिल्क लिया है और इसको अच्छे से बॉयल करते हुए इसको एकदम पका लेंगे। और इसमें दो चम्मच मैंने यहाँ पर चीनी ऐड किया है। चीनी ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन रबड़ी ऐसे ही होती है। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा इसको थिक नहीं करना है, ऐसे ही रखना है। और यहाँ पर अब हम बना लेते हैं Ghevar. तो Ghevar बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये जो सॉस वाला बॉटल होता है उसको लिया है और उसमें थोड़ा सा बैटर ऐड कर दिया है। और ये तेल यहाँ पर गरम करेंगे इसी तरह जिसमें मैंने चाशनी बनाया था उसी टाइप का मुझे यहाँ पे बर्तन लेना है। तो मैंने ये बर्तन लिया है, गहरा बर्तन ही लेंगे और ऊपर से थोड़ा थोड़ा सा करके बैटर डालते जाएंगे। तेल एकदम गरम होना चाहिए, हाई फ्लेम पे ही फ्लेम रहेगा यहाँ पर, गैस धीमा नहीं होना चाहिए। और ऊपर से बीचों बीच में एकदम तेल के बैटर को डालते जाएंगे। जैसे ही यहाँ पर ये झाग बनना बंद हो जाए तो आप फिर से इसमें ऊपर से बैटर ऐड करते जाइए। अगर आपके पास बॉटल नहीं है तो आप कलछुल से भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इससे थोड़ा सा आसानी होती है और एकदम परफेक्ट बन करके रेडी होता है। तो आप इस, इस टाइप के बॉटल का ही यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा है। और जब ये थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा जाली पड़ गई है तो ये जो मथनी होती है उसका मैंने यहाँ पर पीछे का जो वो डंडा होता है उसको निकाल करके यहाँ पे बीचों बीच में एकदम होल बना लेंगे और उसी में बैटर हम डालते जाएंगे। और अब साइड से पूरा हल्का हल्का इसको प्रेस करके थोड़ा सा दबा देंगे ताकि ये नीचे जाएगा तो अच्छे से और पक जाएगा Ghevar. यहाँ पर Ghevar बन करके रेडी है, आप देख सकते हैं। और इसको आराम से निकाल लेते हैं और इसको एक जाली में रखते जाएंगे ताकि सारा ऑयल जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो एक बर्तन में निकल जाए। और इसी तरीके से सारे Ghevar को बना करके रेडी कर लेंगे और वापस से उसी तरीके से हम दूसरा Ghevar तैयार कर लेंगे। ध्यान रहे जो बर्तन में आप बना रहे हैं वो बर्तन जो है गहरा होना चाहिए और उसमें ऑयल जो है थोड़ा सा आधे से थोड़ा सा कम होना चाहिए, क्योंकि जो झाग बनेगा वो ऊपर तक आएगा। तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखें। और यहाँ पे मैं कुछ ड्राई फ्रूट कट कर लेती हूँ।
आप देख सकते हैं सारे ghevar बन करके रेडी हैं और यहाँ पर अब डेकोरेट करते हैं ghevar को। तो यहाँ पर जो मैंने चाशनी बनाई थी उसको जो है थोड़ा थोड़ा करके चम्मच की सहायता से ऊपर से चाशनी को लगा लेंगे। चाशनी थोड़ा या ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं और आप चाहें तो बिना रबड़ी का भी ghevar ऐसे ही चाशनी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। और अब ऊपर से हम यहाँ पर रबड़ी लगा लेंगे। आप देख सकते हैं रबड़ी बहुत ज़्यादा जमी फॉर्म में नहीं है, थोड़ा सा लूज़ ही होनी चाहिए ताकि उसको आराम से ghevar पे लगा सकें। और चारों तरफ से इसको अच्छे से लगा लेंगे और इस पे ऊपर से ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे। मार्केट से भी बहुत अच्छा बन करके ये तैयार होता है, तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बन करके ये ghevar तैयार है, तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। Ghevar मोटा पतला आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के ही ghevar बनाए हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.